प्रिय व्यूवर्स, आपके लिए प्रयागराज शाखा पर ऑफलाइन बैच के संबंध में सूचना। हिंदी माध्यम में सामान्य अध्ययन फाउंडेशन बैच 10 की शुरुआत 7 सितंबर को सुबह सवा ग्यारह बजे से होने जा रही है। वहीं हमारे अंग्रेजी माध्यम general studies foundation batch three की शुरुआत 8 सितंबर सुबह साढ़े ग्यारह बजे से होने जा रही है। नमस्कार, Drishti IAS के today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। सबसे पहले पिछले सेशन का रिकैप देख लेते हैं। पहला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, खादी और ग्रामोद्योग आयोग के विशिष्ट प्लास्टिक मिश्रित हाथ से बने कागज को अपशिष्ट प्लास्टिक को रिसाइकिल करने के आविष्कार के लिए पेटेंट मिला है। कथन दो, प्लास्टिक मिश्रित हाथ से बने कागज को प्रोजेक्ट रिसाइकिल के तहत विकसित किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? इसका सही जवाब था ऑप्शन ए, केवल एक। अगला प्रश्न था, रक्षा अधिग्रहण परिषद के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह परिषद भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना के लिए नई नीतियों और पूंजी अधिग्रहण के संबंध में निर्णय लेती है। कथन दो, यह भारतीय तटरक्षक बल के संबंध में भी निर्णय लेती है। कथन तीन, केंद्रीय रक्षा मंत्री डीएसी के अध्यक्ष होते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? इसका सही जवाब था ऑप्शन डी, एक, दो और तीन। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, न्यूनतम सार्वजनिक शेयरधारिता नियम के अनुसार भारत में सभी सूचीबद्ध कंपनियों के इक्विटी शेयरों का कम से कम 25% शेयर सार्वजनिक निवेशकों के पास होना आवश्यक है। कथन दो, न्यूनतम सार्वजनिक शेयरधारिता में शामिल सार्वजनिक शेयरधारकों का तात्पर्य व्यक्तियों के साथ साथ वित्तीय संस्थान से है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा अथवा से सही है अथवा है? इसका सही जवाब था ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, 1945 में अमेरिका ने हिरोशिमा पर यूरेनियम विखंडन पर आधारित फैटमैन नामक बम गिराया था। कथन दो, इस हमले में बचे लोगों को हिबाकुशा के नाम से जाना जाता है। और कथन तीन, जापान ने परमाणु हथियारों की अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर किए हैं। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? इसका सही जवाब था ऑप्शन बी, केवल दो और तीन। अगला प्रश्न था, सिंधु जल संधि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इस संधि के तहत सतलुज, रावी और चिनाब सहित पूर्वी नदियों की हिस्सेदारी भारत को दी गई। कथन दो, सिंधु जल संधि के समय मध्यस्थता विश्व बैंक ने की थी। और कथन तीन, संधि के तहत भारत को सिंचाई, बिजली उत्पादन और परिवहन उद्देश्यों के लिए पश्चिमी नदियों के 20% पानी का उपयोग करने की अनुमति है। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? इसका सही जवाब था ऑप्शन सी, केवल दो और तीन।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित द्वीपों को उत्तर से दक्षिण की ओर व्यवस्थित कीजिए। पहला सेशल्स, दूसरा अजम्पशन द्वीप, तीसरा डियागो गार्सिया और चौथा अगलेगा द्वीप। इस प्रश्न का सही जवाब था ऑप्शन सी, यानी एक, दो, तीन, चार। अगला प्रश्न था, हाल ही में खबरों में रहा रोहिणी आयोग निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका सही जवाब था ऑप्शन बी, यानी अन्य पिछड़ा वर्ग। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए। पहला जॉर्डन, दूसरा अर्मेनिया, तीसरा इराक, चौथा कजाकिस्तान, पांचवा तुर्की, छठा उज्बेकिस्तान। उपर्युक्त में से कौन कौन से देश ईरान से सीमा साझा करते हैं? इसका सही जवाब था ऑप्शन बी, केवल दो, तीन और पाँच। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, संविधान में संसद के लिए अनुच्छेद 105 और राज्य विधानसभाओं के लिए अनुच्छेद एक सौ चौरानवे में दो विशेषाधिकारों यानी संसद में बोलने की स्वतंत्रता और सदन की कार्यवाही को अवरुद्ध करने के अधिकार का उल्लेख है। कथन दो, लोकसभा के नियम पुस्तिका के अध्याय 20 का नियम क्रमांक 222 और राज्यसभा की नियम पुस्तिका के अध्याय 16 का नियम क्रमांक एक सौ सत्तासी विशेषाधिकार को नियंत्रित करते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन गलत है अथवा है? इस प्रश्न का सही जवाब था ऑप्शन ए, केवल एक। अंतिम प्रश्न था, पावलोफ, ग्रेट सिटकिन और सैमसी पोचनॉय निम्नलिखित में से किसके नाम हैं? इस प्रश्न का सही जवाब था ऑप्शन बी, ज्वालामुखी। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले देखते हैं अभ्यास प्रश्न। ब्रह्मपुत्र नदी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह मानसरोवर झील के पास कैलाश पर्वत श्रृंखला के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से सियांग या दिहांग के नाम से निकलती है। कथन दो, यह असम में सादिया शहर के पश्चिम में भारत में प्रवेश करती है। और कथन तीन, इसकी केवल दो सहायक नदियां दिबांग और लोहित हैं। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा हैं? ए केवल एक, बी केवल एक दो और तीन, सी केवल एक और दो, डी केवल एक और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक। जल संसाधन पर संसदीय स्थायी समिति के अनुसार भारत को लगातार चीन की गतिविधियों पर नजर रखनी चाहिए, क्योंकि चीन का ब्रह्मपुत्र के मामले में हस्तक्षेप करने से भारत के राष्ट्रीय हितों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। ब्रह्मपुत्र नदी मानसरोवर झील के पास कैलाश पर्वत श्रृंखला के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से सियांग या दिहांग के नाम से निकलती है। यह अरुणाचल प्रदेश के सादिया शहर के पश्चिम में भारत में प्रवेश करती है। इसकी सहायक नदियां दिबांग, लोहित, सियांग, बूढ़ी दिहिंग, तिस्ता और धनसरी है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
अब शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पहला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने घर घर स्वास्थ्य सेवा योजना मक्कलाई थेड़ी मारुथुवम शुरू की है? ऑप्शन है A Karnataka, B Kerala, C Andhra Pradesh और डी तमिलनाडु। और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी तमिलनाडु। हाल ही में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने कृष्णागिरी में मक्कलाई थेड़ी मारुथुवम यानी लोगों के लिए घर घर स्वास्थ्य सेवा योजना की शुरुआत की। यह योजना प्रारंभिक स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करेगी। इसके माध्यम से गरीबों को आवश्यक चिकित्सा सेवाएं उनके अपने घरों में उपलब्ध हो सकेंगी। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी तमिलनाडु। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद UNSC के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह संयुक्त राष्ट्र का एकमात्र अंग है जिससे निर्णय लेने का अधिकार है। इन्हें सदस्य देश चार्टर के तहत लागू करने के लिए बाध्य हैं। कथन दो, इसकी चर्चाओं में संयुक्त राष्ट्र का कोई भी सदस्य भाग ले सकता है। कथन तीन, इसमें सदस्यों के बहुमत के मतों के आधार पर निर्णय लिए जाते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? ऑप्शन है ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल एक और तीन और डी एक दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक और दो। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी UNSC में अस्थायी सीट के लिए भारत मांग करता रहा है। UNSC के पंद्रह सदस्यों में पांच अस्थायी और दस अस्थायी हैं। सुरक्षा परिषद के प्रत्येक सदस्य को एक वोट का अधिकार होता है। पांच अस्थायी सदस्यों में से एक सदस्य का नकारात्मक वोट प्रस्ताव को पारित होने से रोकता है। संयुक्त राष्ट्र का कोई भी सदस्य जो सुरक्षा परिषद का सदस्य नहीं है, सुरक्षा परिषद के सामने लाए गए किसी भी प्रश्न की चर्चा में बिना वोट के भाग ले सकता है। जहां संयुक्त राष्ट्र के अन्य अंग सदस्य देशों को सिफारिशें करते हैं, वहीं निर्णय लेने की शक्ति सिर्फ सुरक्षा परिषद के पास है। संयुक्त राष्ट्र चार्टर के तहत सदस्य देश निर्णयों को लागू करने के लिए बाध्य होते हैं। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक और दो। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय सिविल सेवा क्षमता निर्माण कार्यक्रम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इस कार्यक्रम का उद्देश्य सही दृष्टिकोण, कौशल और ज्ञान के साथ भविष्य में सेवा के लिए तैयार सिविल सेवा का निर्माण करना है, जो न्यू इंडिया का विजन है। कथन दो, यह कार्यक्रम क्षमता निर्माण को बढ़ाने के लिए लेटरल एंट्री की अनुमति देता है। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा हैं? ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक। मिशन कर्मयोगी सिविल सेवा क्षमता निर्माण का राष्ट्रीय कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य सही दृष्टिकोण, कौशल और ज्ञान के साथ भविष्य में सेवा के लिए तैयार सिविल सेवा का निर्माण करना है, जो न्यू इंडिया का विजन है। लेटरल एंट्री प्रणाली मिशन कर्मयोगी से अलग है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, न्यायाधिकरणों को भारतीय संविधान में बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के तहत शामिल किया गया था। कथन दो, प्रशासनिक न्यायाधिकरणों की स्थापना प्रशासनिक अधिकरण अधिनियम 1985 के तहत की गई थी। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा हैं? ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों और डी न तो एक और न ही दो। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से न्यायाधिकरणों में वर्षों से लंबित रिक्तियों में नियुक्तियाँ नहीं करने के लिए अपने विचार स्पष्ट करने को कहा है। न्यायाधिकरण एक अर्धन्यायिक संस्था होते हैं, जिसे प्रशासनिक या कर संबंधी विवादों को सुलझाने जैसी समस्याओं से निपटने के लिए स्थापित किया गया है। ट्रिब्यूनल मूल संविधान का हिस्सा नहीं थे। इन्हें भारतीय संविधान में बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के तहत शामिल किया गया था। प्रशासनिक न्यायाधिकरणों की स्थापना प्रशासनिक अधिकरण अधिनियम 1985 के तहत की गई थी। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, संविधान संशोधन विधेयकों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, ऐसे विधेयक को संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। कथन दो, ऐसे विधेयकों को साधारण बहुमत से पारित नहीं किया जा सकता है। और कथन तीन, इन्हें पारित करने के लिए गतिरोध की स्थिति में संयुक्त बैठक का प्रावधान है। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल एक और दो, सी केवल दो और तीन, डी एक दो और तीन। और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक। हाल ही में जनजातीय मामलों के मंत्री द्वारा राज्यसभा में संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2021 पेश किया गया। अनुच्छेद 368 के तहत संविधान संशोधन विधेयक संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। संविधान संशोधन विधेयकों को प्रत्येक सदन में साधारण बहुमत से पारित किया जा सकता है। धन विधेयक या संविधान संशोधन विधेयक पर संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक। अगला प्रश्न है, मौद्रिक नीति समिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इस समिति में अध्यक्ष सहित छह सदस्य यानी आरबीआई के तीन अधिकारी और भारत सरकार द्वारा नामित तीन बाहरी सदस्य शामिल होते हैं। कथन दो, 2014 में तत्कालीन गवर्नर Raghuram Rajan के नेतृत्व में आरबीआई द्वारा नियुक्त समिति ने मौद्रिक नीति समिति की स्थापना की सिफारिश की थी। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक। हाल ही में आरबीआई ने मौद्रिक नीति जारी की है। भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति ने बिना किसी बदलाव के रेपो दर को चार प्रतिशत पर रखा है। इसके साथ साथ रिवर्स रेपो दर को तीन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत पर रखा है। मौद्रिक नीति समिति भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम उन्नीस के तहत एक सांविधिक और संस्थागत ढांचा है। इसका उद्देश्य विकास को ध्यान में रखते हुए मूल्य स्थिरता बनाए रखना है। 2014 में तत्कालीन डिप्टी गवर्नर Urjit patel के नेतृत्व में आरबीआई द्वारा नियुक्त समिति ने मौद्रिक नीति समिति की स्थापना की सिफारिश की थी। इस समिति में अध्यक्ष सहित छह सदस्य यानी आरबीआई के तीन अधिकारी और भारत सरकार द्वारा नामित तीन बाहरी सदस्य शामिल होते हैं। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, केवल एक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था विशेष रूप से नामित वैश्विक आतंकवादी सूची प्रकाशित करती है? ऑप्शंस हैं ए, वित्तीय कार्रवाई कार्यबल यानी financial action task force, B विश्व व्यापार संगठन world trade organisation, C US department of state और डी इस्लामिक सहयोग का संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन। और इसका सही जवाब है option C US department of state. विशेष रूप से नामित वैश्विक आतंकवादी सूची यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट प्रकाशित करता है। हाल ही में यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट ने अपनी विशेष रूप से नामित वैश्विक आतंकवादी सूची में पांच कथित इस्लामी आतंकवादियों को शामिल करने की घोषणा की है। इसके साथ साथ अमेरिका ने पांचों आतंकवादियों से जुड़े व्यक्तियों या विदेशी वित्तीय संस्थानों पर भी प्रतिबंध लगाया है जो इनके साथ लेन देन में संलग्न थे। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है option C US department of state. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस लेखक का लेखकीय नाम भानु सिंह था? ऑप्शन हैं A Bankim Chandra Chatterjee, B Rabindranath Tagore, C Lala Hardayal और डी दीनबंधु मित्र। और इसका सही जवाब है Rabindranath Tagore. आज यानी 7 अगस्त को Rabindranath Tagore की 80वीं पुण्यतिथि है। इस तारीख को पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में बैशे सरबोन के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इसी दिन कवि और नाटककार Rabindranath Tagore का निधन हुआ था। Rabindranath Tagore को गुरुदेव, कवि गुरु और विश्व कवि भी कहा जाता था। टैगोर एक बंगाली कवि, उपन्यासकार और चित्रकार थे। उन्होंने साहित्य और संगीत को नया रूप दिया। वे महात्मा गांधी के अच्छे दोस्त थे और ऐसा माना जाता है कि उन्होंने गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी। उनकी प्रमुख रचनाएं हैं गीतांजलि, घरे बाहरे, गोरा, मानसी, बालक, सोनार तोरी। उन्होंने अपनी पहली कविता 16 वर्ष की आयु में भानु सिंह के नाम से प्रकाशित की थी। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी Rabindranath Tagore. अगला प्रश्न है, swadeshi andolan के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, लॉर्ड कर्जन के बंगाल प्रांत को विभाजित करने के फैसले के विरोध में swadeshi andolan शुरू किया गया था। दूसरा, बंगाल के अन्यायपूर्ण विभाजन को लागू होने से रोकने के लिए सरकार पर दबाव बनाने के लिए चरमपंथियों द्वारा विभाजन विरोधी अभियान शुरू किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा हैं? ऑप्शन हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक।
2015 में भारत सरकार ने 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में घोषित किया। आज के दिन भारत की समृद्ध हथकरघा विरासत के साथ साथ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटना swadeshi andolan को भी याद किया जाता है। लॉर्ड कर्जन के बंगाल प्रांत को विभाजित करने के फैसले के विरोध में swadeshi andolan शुरू किया गया था। वहीं बंगाल के अन्यायपूर्ण विभाजन को लागू होने से रोकने के लिए सरकार पर दबाव बनाने के उद्देश्य से नरमपंथियों द्वारा विभाजन विरोधी अभियान शुरू किया गया था। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट ऐसी समर्पित अदालतें हैं जिनसे न्याय की त्वरित व्यवस्था सुनिश्चित करने की अपेक्षा की जाती है। कथन दो, अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस संसद को उसके द्वारा बनाए गए कानूनों या संघ सूची में उल्लिखित किसी मौजूदा कानून के माध्यम से बेहतर प्रशासन के लिए कुछ अतिरिक्त अदालतों की स्थापना करने की शक्ति देता है। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। और इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने फास्ट ट्रैक स्पेशल अदालतों के लिए केंद्र प्रायोजित योजना को 31 मार्च 2023 तक जारी रखने की मंजूरी दी है। इसके चलते तीन सौ नवासी विशिष्ट पॉक्सो अदालतों सहित 1023 फास्ट ट्रैक स्पेशल अदालतों को विस्तार मिलेगा। फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट ऐसी समर्पित अदालतें हैं जिनसे न्याय की त्वरित व्यवस्था सुनिश्चित करने की अपेक्षा की जाती है। ये अदालतें नियमित अदालतों की तुलना में बेहतर तरीके से असहाय पीड़ितों को त्वरित न्याय प्रदान करती है। इसके अलावा ये अदालतें यौन अपराध को लेकर भी कड़ा रुख अपनाती हैं। अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस संसद को उसके द्वारा बनाए गए कानूनों या संघ सूची में उल्लिखित किसी मौजूदा कानून के माध्यम से बेहतर प्रशासन के लिए कुछ अतिरिक्त अदालतों की स्थापना करने की शक्ति देता है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अब बारी है आज के अभ्यास प्रश्न की। Rajiv Gandhi खेल रत्न पुरस्कार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इस पुरस्कार का नाम बदलकर हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के नाम पर रखा गया है। कथन दो, यह पुरस्कार खेल के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है। और कथन तीन, यह युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा अथवा से कथन सही है अथवा है? ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी एक और तीन, सी दो और तीन, डी एक दो और तीन। उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर भेजिएगा। अगले सेशन में फिर मिलते हैं। शुक्रिया। प्रिय व्यूवर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए हमारा Drishti IAS English YouTube channel और पाइए लेटेस्ट अपडेट।